नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Career Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए विज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन जो आने वाले सभी एग्जाम को क्रैक करने में आपकी पूरी हेल्पफुल रहने वाली है ये वीडियो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली मेरी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों आज जो क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं वो आपके प्रीवियस ईयर से रिलेटेड रहेंगे, तो आप लोग इन क्वेश्चन को रट लीजिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूं इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों अगर आपको किसी क्वेश्चन को डाउट लेकर डाउट है तो आप लोग हमें कमेंट करिएगा, आपके सभी डाउट यहाँ पर दूर किए जाएंगे और आप कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा वीडियो को फटाफट आप लोग लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन।
तो चलिए देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन, पेट्रोल का मुख्य संगठक क्या है? तो यहाँ पे से आंसर होगा ऑक्टेन आपका सही हो जाएगा, option B right answer. Next देखिए, प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? कमेंट करिए। तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होगा मीथेन आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, कच्छ स्थानों में वनस्पति के अपघटन के कारण उत्पन्न गैस कौन सी है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा मीथेन, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गैसोहोल एक मिश्रण है। तो यहाँ पे सही आंसर होगा आपका गैसोलीन और एथेनॉल का मिश्रण होता है, ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कार के इंजन में नोकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा टेट्रा एथिलेट का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस देश ने गैसोलीन में इथेनॉल मिश्रित करना कानूनन अनिवार्य कर दिया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ब्राजील देश, ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा प्राकृतिक गैस, ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ऑक्टेन संख्या का गुणवत्ता का माप है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए, पेट्रोल। ऑक्टेन संख्या जो है पेट्रोल का गुणवत्ता का माप होता है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बायोगैस संयंत्र में निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? तो देखिए मीथेन का प्रयोग यहाँ पे से हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? यहाँ पे सही आंसर होगा ब्यूटेन। सिगरेट लाइटर के अंदर दोस्तों ब्यूटेन का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन ए आपका सही होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके उपगठन से प्राप्त होती है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा मीथेन के उपगठन से। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही मीथेन के उपगठन से प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट देखिए, मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए सही आंसर होगा धान का खेत, यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक गैस और बायोगैस दोनों में कौन सी गैस होती है? तो दोनों के अंदर देखिए मीथेन गैस होती है, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एथाइन एक उदाहरण है, एथाइन किसका उदाहरण है? फटाफट कमेंट करिए। तो देखिए ऐसे आंसर हो जाएगा त्रिआबंध वाले यौगिक का उदाहरण होता है एथाइन, ऑप्शन ए आपका सही होगा त्रिआबंध वाले यौगिक का। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा एक गैस वेल्डिंग के प्रयोग में आता है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा एसिटिलीन, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सीएनजी है, सीएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा compressed natural gas, option A आपका सही हो जाएगा। सीएनजी की फुल फॉर्म क्या होती है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रित हेतु प्रयुक्त सीएनजी में मुख्यतः उपस्थित है। तो क्या उपस्थित है? देखिए C H four, option A आपका सही हो जाएगा, सी एच फोर यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, गैसोहोल है, गैसोहोल क्या होता है? चलिए देखिए, एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल आपका सही होगा, option A right answer, ethyl alcohol plus में पेट्रोल। अगला क्वेश्चन देखिए, सीसा किसके उत्पादन के लिए अति उत्तम कच्चा माल है? तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? अल्कोहल के लिए, ठीक है, अल्कोहल के लिए सीसा जो होता है दोस्तों अति उत्तम कच्चा माल माना गया है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा अल्कोहल। नेक्स्ट देखिए, कैल्शियम कार्बाइड जल से क्रिया करने पर देता है, तो यहाँ पे आंसर होगा एसिटिलीन। कैल्शियम कार्बाइड जो है जल से क्रिया करने पर क्या देता है? एसिटिलीन देता है दोस्तों, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित गैस मिश्रणों में से कौन सा वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो देखिए यहाँ पे आंसर होगा ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है गैस, ठीक है, तो वेल्डिंग के लिए जो है ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन बी आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, बेंजीन के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा देखिए फटाफट कमेंट कर दीजिए। सही आंसर होगा इसमें बारह सिग्मा तथा तीन पाई बंधे होते हैं। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, बारह सिग्मा तथा तीन पाई बंधे होते हैं बेंजीन के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एथिल अल्कोहल में निम्न को मिलाकर जहर बनाया जाता है। एथिल अल्कोहल के अंदर देखिए क्या मिलाकर जहर बनाया जाता है? मेथेनॉल एवं पिरिडीन को मिलाकर दोस्तों एथिल अल्कोहल के अंदर मिलाकर जहर बनाया जा सकता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, मेथेनॉल एवं पिरिडीन। दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एलपीजी में सबसे अधिक मात्रा में क्या है होता है? तो देखिए एलपीजी की आप लोगों को फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। एलपीजी की फुल फॉर्म होगी liquid petroleum gas. Liquid petroleum gas LPG की फुल फॉर्म होगी। तो दोस्तों देखिए एलपीजी में सबसे अधिक मात्रा में क्या होता है? ब्यूटेन। तो ब्यूटेन आपका सही हो जाएगा option D right answer. Next देखिए, इंडियन गैस एलपीजी मिश्रण है। जो एलपीजी होती है देखिए वो किस किस का मिश्रण होता है? ब्यूटेन एवं प्रोपेन गैस का मिश्रण होता है दोस्तों। एलपीजी जो है ब्यूटेन एवं प्रोपेन का मिश्रण होता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सिलेंडरों में खाना पकाने वाली गैस किस रूप में भरी जाती है? जो सिलेंडर होते हैं उनके अंदर देखिए किस गैस को भरा जाता है? जो गैस भरी जाती है, सॉरी देखिए गैस को किस रूप में भरा जाता है? तरल रूप में। ऑप्शन ए आपका सही होगा, तरल रूप में भरा जाता है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलता है? तो देखिए कौन सा तत्व मिलता है? कार्बन। ठीक है, तो कार्बन जो है सभी कार्बनिक यौगिकों के अंदर मिलता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, दूध को दही के रूप में खट्टा करना इसका एक उदाहरण है। तो देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? दूध को दही के रूप में खट्टा करना किसका एक उदाहरण होता है? चलिए देखिए किण्वन का। ऑप्शन सी आपका सही होगा, किण्वन क्रिया यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, डीजल की गुणवत्ता किससे अभिव्यक्त की जाती है? तो देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, डीजल की गुणवत्ता सीटेन संख्या में अभिव्यक्त की जाती है। ऑप्शन ए आपका सही होगा, सीटेन संख्या। अगर ऑक्टेन पूछ लिया जाए तो ऑक्टेन जो है पेट्रोल की गुणवत्ता का मापक होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, मीथेन यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, एक बायोगैस संयंत्र में निम्न में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो कौन सी प्रक्रिया होती है? देखिए किण्वन। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एलपीजी गैस के मुख्य अवयव हैं। एलपीजी गैस के मुख्य अवयव कौन कौन से हैं? देखिए सही होगा एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन जो है एलपीजी गैस के मुख्य अवयव होते हैं। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन फल पकाने के लिए उपयोग में लाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कच्चे फल जो होते हैं, हरे फल होते हैं, उनको पकाने के लिए जो है किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, कैल्शियम कार्बाइड। नेक्स्ट देखिए, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह उत्पन्न करता है। दोस्तों देखिए हरे फलों को पकाने के लिए हम कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग करते हैं, तो किस वजह से जो है वो पक, कच्चे फल होते हैं पक जाते हैं, तो क्या उत्पन्न करते हैं? देखिए यहाँ पे इसी आंसर होगा आपका एस्टिलिन। एस्टिलिन उत्पन्न करता है कैल्शियम कार्बाइड, इसी वजह से हरे फल जो होते हैं, कच्चे फल होते हैं, वो कृत्रिम रूप से पक जाते हैं। तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन फलों को पकने में बढ़ावा देता है? तो देखिए आप इसे आंसर क्या होगा? एथिलीन। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। फलों को पकने में बढ़ावा कौन देता है? एथिलीन। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑक्टोपस एक है, ऑक्टोपस क्या होता है? तो देखिए ऑक्टोपस जो एक मृदु कवची है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, मृदु कवची यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, डेविल फिश के नाम से जाना जाता है। तो देखिए डेविल फिश के नाम से किसको जाना जाता है? ऑक्टोपस को। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ऑक्टोपस को डेविल फिश के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, तारा मछली निम्नलिखित में से किस संघ का प्राणी है? तो देखिए किस संघ का प्राणी है? इकाइनोडर्मेटा का। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, इकाइनोडर्मेटा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, फेरिटीमा पोस्थुमा निम्न में से किसका वैज्ञानिक नाम है? तो देखिए किसका वैज्ञानिक नाम है? केंचुआ का। ऑप्शन ए केंचुआ आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कीटों में कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तो देखिए कीट जो होते हैं उनके अंदर कितनी जोड़ी टांगें होती हैं? तीन। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, तीन प्रकार की तीन जोड़ी होती हैं कीटों के अंदर टांगें जो है तीन जोड़ी होती हैं। नेक्स्ट देखिए, निंद्रा रोग फैलाती है। निद्रा रोग जो है कौन कौन फैलाता है? तो देखिए सही आंसर होगा सीसी मक्खी। सीसी मक्खी जो होती है निद्रा रोग फैलाती है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एमीफीबिया बताता है। तो एमीफीबिया क्या बताता है? देखिए जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को बारे में बताता है। ऑप्शन डी आपका सही होगा, जल एवं स्थल दोनों पर रह सकने रह सकने वाले पशुओं के बारे में एम्फीबिया बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक कपी नहीं है? तो कौन सा एक कपी नहीं है? देखिए लंगूर। ऑप्शन सी आपका सही होगा, लंगूर यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव सदृश लघुत्तम कपि है। मानव सदृश लघुत्तम कपि कौन सा है? गिबन। ऑप्शन ए गिबन आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? तो देखिए कौन सा नहीं आता है? तो देखिए यहाँ पे आंसर होगा चमगादड़। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, चमगादड़ जो है पक्षी वर्ग के अंदर इसको काउंट नहीं किया जाता। नेक्स्ट देखिए, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं। डॉल्फिन को किसमें वर्गीकृत किया गया? देखिए सतनी में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, डॉल्फिन को सतनी में वर्गीकृत किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, डायनासोर थे, डायनासोर क्या थे दोस्तों? फटाफट कमेंट करिए। तो देखिए सही आंसर होगा सरीसृप थे जो अभी लुप्त हो चुके हैं। ऑप्शन डी आपका सही होगा, सरीसृप जो लुप्त हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए, सामान्यतः जीव अपना स्थान बदल सकते हैं, किंतु निम्न में से कौन सा जीव स्थान नहीं बदल सकता है? तो देखिए ऐसा कौन सा जीव है जो अपना स्थान नहीं बदल सकता? स्पंज। ठीक है, स्पंज जो होता है अपना स्थान नहीं बदल सकता। बाकी सभी हाइड्रा, लीची, तारामीन जो है अपना स्थान बदल सकते हैं, लेकिन स्पंज एक ऐसा जीव है जो अपना स्थान नहीं बदल सकता। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की मछली है? तो देखिए कौन सी है? असौमीन। असौमीन जो है दोस्तों एक प्रकार की मछली है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, असौमीन। अगला क्वेश्चन देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करिए राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है? तो देखिए दोस्तों सही आंसर होगा यहाँ पे स्टार फिश। स्टार फिश जो है दोस्तों एक मछली नहीं है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। और बाकी सभी सा फिश, पाइप फिश और गिटार फिश जो है मछलियाँ होती है, लेकिन स्टार फिश जो होती है वो मछली के अंदर इसको काउंट नहीं किया जाता दोस्तों। दोस्तों फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितना हो सके शेयर करिएगा फेसबुक व्हाट्सएप पे, जितने भी आपके पास स्टडी ग्रुप हैं, जितने भी आपके दोस्त हैं जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, चाहे वो एनटीपीसी का हो, एसएससी का हो या बैंकिंग सेक्टर का हो, किसी भी प्रकार का गवर्नमेंट एग्जाम है, उन सभी के लिए जो है हमारी क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और फटाफट अपना कमेंट करिए, आज की वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, ये हमें कमेंट करके जरूर बताना आज की इस वीडियो के बारे में। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।